Hello Virgo, welcome to Arya angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपनी लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर आपके लिए रीडिंग लेके आई हूँ और हम देखने वाले हैं कि मई मंथ कैसा रहेगा आपका। तो चलिए आइए देखते हैं कार्ड्स क्या बताते हैं आपके मई मंथ के लिए। Cards please guide. Virgo, worthiness. तो मैं देख पा रही हूँ कि यहाँ पर आ, आप अपनी वर्थ को समझ रहे हो वर्गो, और किसी को आ, अपनी मतलब सेल्फ रिस्पेक्ट के साथ खेलने नहीं दोगे यहाँ पर। और कहीं ना कहीं आपको पता है कि आप क्या हो, तो कोई और क्या बोलता है इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता आपको। आप क्या हो आप वो जानते हो, और आपका कॉन्फिडेंस भी यहाँ बढ़ते हुए दिखाई दे रहा है मई मंथ में, ठीक है। आप अपने सच को पहचान रहे हो, खुद को एक्सेप्ट कर रहे हो आप जो हो जैसे हो। इनर पीस जो भी हो जाए आपके लिए आपका इनर पीस ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। बुक्स पढ़ना, अपने में रहना, अपनी इमेजिनेशंस में रहना, लिखना, आ, तो ये सब चीज़ें आपको अच्छा लगने वाला है। और आपको पता है यू आर इनफ। आपको किसी, आपको ऐसा फील होगा मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, मुझे किसी के साथ की ज़रूरत नहीं है, मैं अकेले खुश हूँ, मैं अकेले रह लूँगा या रह लूँगी, ठीक है। और आपको पता है आप क्या हो, तो किसी और के ओपिनियन आपके लिए शायद मैटर ना करें। Okay, worthiness, inner peace, connection. Virgo, तो हो सकता है कि आप किसी के साथ कोई कनेक्शन में जाओ, ठीक है, अगर ऑलरेडी हो तो बात अलग है, तो उनके साथ बहुत ही अच्छा समय बिताओगे, उनके साथ टाइम स्पेंड करोगे, अच्छा टाइम स्पेंड करोगे। नहीं तो हो सकता है कोई न्यू कनेक्शन आपके लाइफ में आ रहा है, ठीक है, और आपकी लाइफ में इनर पीस भी आती हुई दिखाई दे रही है। अगर कुछ प्रॉब्लम्स देख रहे थे तो इनर पीस आती दिख रही है, कोई कनेक्शन भी आपकी तरफ आता दिखाई दे रहा है। मैनिफेस्टेशन, कोई पर्सन आपको मैनिफेस्ट कर रहा है या आप कुछ मैनिफेस्ट कर रहे हो तो वो आपको मिलता हुआ दिखाई दे रहा है मई के मंथ में। कोई चीज़ ऐसी है जो आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, यहाँ पे आपकी हीलिंग भी हो रही है और आपका ईगो भी कम हो रहा है किसी चीज़ को लेके था, कॉन्फिडेंस लेवल आपका बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है एंड इस इंटीमेसी भी किसी के साथ बढ़ सकती है, ठीक है। आ, तो हो सकता है अभी तक आपकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग चल रही थी किसी चीज़ को लेके, डार्क पीरियड देख रहे थे, बट अब मुझे दिखाई दे रहा है कोई कनेक्शन आपकी तरफ आ रहा है एंड यहाँ पे भी आप खुद की पीस को ज़्यादा प्रायोरिटी दोगे और अपनी वर्थ को समझते हुए दिख रहे हो, ठीक है। आइए देखते हैं और क्या मैसेज है आपके लिए। मे बी आप में से काफ़ी लोग अपनी सक्सेस को मैनिफेस्ट कर रहे हो या किसी पर्सन को मैनिफेस्ट कर रहे हो, ठीक है। वो पर्सन आपकी लाइफ में आ सकता है। स्पेशली मे बी आप लव में किसी को मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे हो, राउंड एंड राउंड। मे बी आप किसी साइकिल में फंसे हुए हो, कोई साइकिल हो सकता है या तो कंप्लीट होने वाली है या कोई चीज़ बार बार रिपीट पैटर्न में आपके साथ हो रही है। ओके, लेट्स सी, देखते हैं। मई में भी शायद वो चीज़ें रिपीट हों, शायद जो पहले हो चुकी हैं उसी तरीके से सिमिलर चीज़ें कुछ रिपीट हों आपके साथ, राउंड एंड राउंड, कोई साइकिल है जो रिपीट हो।
Truth be told, किसी तरह का सच आपके सामने आने वाला है, या तो आप अपने मन का कोई सच बोलने वाले हो, हो सकता है, क्योंकि वर्गों की आदत भी होती है ना, वो कम बोलते हैं या तो कुछ बातें अपने अंदर ही रखते हैं, बहुत डिस्कस नहीं करते, बताते नहीं हैं। बट हो सकता है अब वो सच आपके मन से बाहर, मतलब मन अंदर से बाहर आएगा और आपके अंदर वो इनर पीस आएगी। बहुत समय से कोई चीज़ ऐसी है जो आप अपने मन के अंदर रखे हुए थे, जो आप बोलना चाहते थे, कहना चाहते थे, बट अब आप कहोगे उस चीज़ को, एक्सप्रेस करोगे। मे बी कुछ लोग के लिए लव में भी हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे हार्ट्स हैं। कुछ लोग के लिए सच है उनका, जो बहुत समय से आप अंदर रख रहे थे पर बोलना चाह रहे थे, लेकिन अब मौका मिल रहा है आपको, ठीक है। आइए देखते हैं। गो द डिस्टेंस, मुझे लग रहा है देखो कनेक्शन के मामले में अगर मैं कहूँ तो बहुत जल्दी शायद आप इस पार्टनर तक पहुँचने वाले हो या पार्टनर आप तक पहुँचने वाला है, ठीक है। और यस, मुझे लगता है ये आपका फाइनल पार्टनर होगा, जो कि आपका, आपके साथ या तो मैरिज होगी या तो ये जिसके साथ आप डील करो यही इनसे आपकी शादी हो, ठीक है। या फिर आप अपने कनेक्शन को मुझे दिखाई दे रहा फाइनल स्टेज ले जा रहे हो, मैरिज तक लेकर जा रहे हो, बात बन सकती है, ठीक है। कोई तो सक्सेस है आपकी जो आप अचीव करने वाले हो अपने लाइफ में, करियर में स्पेशली, ठीक है। करियर में कुछ आप अचीव करने वाले हो, कोई गोल अचीव करने वाले हो, कोई लंबी छलांग लगाने वाले हो, बहुत समय से इसका वेट कर रहे थे, प्रिपेयर कर रहे थे, इसके लिए प्रिपरेशन कर रहे थे, वॉइस, और आप रेडी हो कि ईश्वर आपको क्या देता है। तो अब आप, मैं देख पा रही हूँ कि हो सकता है जो आप मैनिफेस्ट कर रहे हो अब वो समय आ चुका है, अब आपको मिले, ठीक है। वॉइस का कार्ड है, तो आप रेडी हो उस चीज़ को एक्सेप्ट करने में कहीं ना कहीं, ठीक है। आइए देखते हैं और क्या मैसेज है आपके लिए यहाँ पे। करेज, मैं देख रही हूँ यहाँ पे आप और करेजियस हो रहे हो, ठीक है, मई के मंथ में। और जिन चीज़ों से डर रहे थे, घबरा रहे थे, बट आप डरोगे नहीं। हो सकता है कुछ हर्डल्स अभी भी मई मंथ में आए, बट वो चीज़ें आपको खिलने से रोक नहीं सकती, आगे बढ़ने से रोक नहीं पाएंगी। और आपको जो करना है वो आप करके रहोगे, वो जो अचीव करना है वो करके रहोगे। तो यस, मैं देख पा रही हूँ कि अब आप किसी चीज़ से डर नहीं रहे हो मई के मंथ में। आपका डर जो है ना किसी चीज़ को लेकर अगर था, वो ख़त्म हो रहा है। और आपने पूरी तरीके से सरेंडर टू द गॉड कर रखा है, बियॉन्ड इल्यूजन। हो सकता है मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि अभी तक जो आप सोच रहे थे वो इल्यूजन में थोड़ा था चीज़ें कि बस चल रहा है, आपके माइंड में है और आपके माइंड तक ही है चीज़ें। आपने जैसे कहते हैं ना लोग माइंड में खिचड़ी बनाते हैं या बहुत सारी बातें खुद ही बुन लेते हैं, इसने ऐसा कहा होगा, ये ऐसा है, ये वैसा है, ये वो, बट आप ना बियॉन्ड इल्यूजन जा रहे हो। अब जैसे जैसे मैंने बोला ना ट्रुथ बी टोल्ड, जैसे सच सामने आ रहा है ना, तो सच में आपके सच सामने आने वाला है। अभी तक तो इल्यूजन भ्रम में थे, पर जो सच है वो आपके सामने आएगा, ठीक है। आप में से कुछ लोग अपना सच बोलोगे और कुछ लोग के लिए सच सामने आएगा। अभी तक इल्यूजन में थे आप, ठीक है। जो सच है वो अब आपके सामने आएगा। अभी तक तो कुछ और ही आप सोच रहे थे, जो सोच रहे थे बस वो आपके माइंड तक ही था, पर थ्री डी वर्ल्ड में कुछ और ही चल रहा था, ये कुछ और ही हो रहा है, ठीक है। लेट्स सी और क्या है आपके लिए।
या फिर हो सकता है आप में से कुछ लोग की अवेकनिंग चल रही थी, ठीक है, और अभी तक आप जो सोच रहे थे वो इल्यूजन था, बट अब इल्यूजन से परे आपकी थिंकिंग में अब बदलाव आ रहा है, चीज़ों को सोचने में बदलाव आ रहा है आपका, ठीक है। यस, इमेजिनेशन काफ़ी इमेजिनेटिव और आप हो गए, और मैं देख पा रही हूँ अच्छी इमेजिनेशन कर रहे हो काफ़ी हद तक। ब्रेक थ्रू किसी चीज़ से आप कहोगे बस बहुत हुआ, बस बहुत हुआ, अब आप लाइट की तरफ जा रहे हो, ठीक है, लाइट की तरफ जा रहे हो, हो गया वो टनल, जो डार्कनेस का टनल था वो ख़त्म होता है आपका, और अब आप लाइट की तरफ जा रहे हो कहीं ना कहीं, ठीक है। जो चीज़ें थी आपको रोक रही थी वो आपको नहीं रोक पाएंगी। अब आप देखो, जैसे मैं यहाँ पे करज का कार्ड देखो तो कहीं ना कहीं उसने जो वो पत्थर थे ना जो उसको उगने से रोक रहे थे उस सीड को, पर उसने कहा नहीं मुझे तो आगे बढ़ना है लाइफ में, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, यस, ठीक है। और मैच्योरिटी आपकी तरफ आती हुई दिख रही है, पहले से ज़्यादा मैच्योर आप हो, पर आप पहले से ज़्यादा मैच्योर, पहले से ज़्यादा बदलाव। एंड यहाँ पे भी कोई साइकिल है, ठीक है, कंप्लीशन है, आपका कोई लेसन कंप्लीट हो गया, आपको जो लेना था हो चुका है, कोई साइकिल कंप्लीट हो गई, अब आप आगे बढ़ रहे हो, ठीक है। आइए देखते हैं और क्या मैसेज है आपके लिए यहाँ पर। मुझे दिख रहा है कि जो मिल रहा है ना, कहीं ना कहीं आपसे कहा जा रहा है उस चीज़ से सेटिस्फाई मत हो, ठीक है। जो भी है, जो भी है, नहीं यही मेरे पास है या यहीं तक मैं, यही मुझे मिल सकता है, नहीं। मुझे लगता है कि आपको बड़ा सोचना चाहिए लाइफ में किसी भी चीज़ के लिए, ठीक है। बड़ा सोचो और उस चीज़ के लिए मेहनत करो और उस चीज़ के लिए उड़ान भरो, उस चीज़ को ढूंढो कि क्या चाहिए आपको, ठीक है। ये नहीं कि यही पास में मिल रहा है तो चलो यही ले लेते हैं, ठीक है, तो ऐसा नहीं होता। शिकारी बनो, हंट करो, ये नहीं कि कुछ बचा कुचा मिल रहा है उसी से संतुष्ट हो गए, नहीं। ये चीज़ें आपके लिए हैं, आप मेहनत करोगे तो बहुत बड़ी सी बड़ी चीज़ प्राप्त कर सकते हो, तो छोटी मोटी चीज़ में सेटल मत हो, ठीक है। अबंडेंस, यस, यही बात मैं कहने की कोशिश करी थी। अब बताओ इस टीन के डिब्बे से आपको जो खाने को मिलेगा या जो चीज़ मिलेगी और ये जो मच्छी आपके पेट में जाएगी, इन दोनों में से मैं एक एग्जांपल दे रही हूँ, यहाँ पे कोई ऑफेंड नहीं होगा, अरे मैं तो वेजिटेरियन हूँ, ये फ़िलहाल वो, ठीक है। मैं बस आपको ये बताने की कोशिश कर रही हूँ कि ये जो छोटी मोटी चीज़ से जो आपको खुद को संतुष्ट कर रहे हो ना कि ठीक है कोई नहीं, जितना मिल जा रहा है उतना ही ठीक है, पर आपके हाथ कुछ बहुत बड़ी चीज़ लग सकती है, जैसे मैंने बोला और मुझे दिख भी रहा है, ठीक है। सक्सेस लग सकती है, जो भी पाना चाहते हो बड़ी सक्सेस लग सकती है, उसके लिए ना आपको मेहनत करना या बड़ी उड़ान, ऊंची उड़ान भरना होगा। छोटे मोटे से अपने आसपास जो चीज़ मिली उससे सेटिस्फाई होने से कुछ नहीं होने वाला। लाइफ में थोड़ा रिस्क भी लेना पड़ता है अगर सक्सेस चाहिए तो।
डिस्टेंस, हो सकता है कि इस समय पे आप अपने घर से दूर या किसी पर्सन से दूर या डिस्टेंस में हो मे बी, ठीक है। एंड ये भी है गो द डिस्टेंस, हो सकता है कि आप, आप ज़्यादा दूर नहीं हो अपने लक्ष्य से, पर ये अभी भी हो दूर, पर ज़्यादा दूर नहीं हो। और हो सकता है ये जो अबंडेंस है वो आपके आसपास ही है, कहीं करीब ही है, मतलब उसके लिए ज़्यादा आपको मेहनत नहीं करनी है, बट थोड़ा तो करना ही पड़ेगी, बिना मेहनत करे थोड़ा सा तो मेहनत करनी ही है, ऐसे खुद चल के तो नहीं आएगी चीज़ें, तो आपको तो उड़ान भरनी पड़ेगी। और ये सब उस चीज़ को पा सकते हो, वो कहीं ना कहीं आपके करीब में ही है। बताइए, ये भी पता चल गया कि करीब में ही है कहीं, और आपको बस एक ऊंची उड़ान भरनी है उस चीज़ के लिए, एक बार फ्लाई करने की ज़रूरत है, ठीक है, अपने पंखों को फैलाने की। यहाँ पे या तो देखो ये टाइगर है तो ये जंप करेगा, ये क्रो है तो फ्लाई ही करेगा। तो यस मैं कहूँगी या तो अगर टाइगर हो तो जंप करने की ज़रूरत है, या फिर कह सकते हैं अगर क्रो हो तो फ्लाई करने की ज़रूरत है, पर कुछ तो करना ही पड़ेगा। ऐसे ही चल के थाली से थाली में सच के नहीं आएगा आप तक, आपको ही जाना पड़ेगा उस तक। तो यस आपको जाना पड़ेगा उस तक, पर आपके पास है सक्सेस, ओके, इनसाइड। कहीं ना कहीं आप खुद के अंदर झाँक रहे हो यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पे है बियॉन्ड इल्यूजन, वर्दीनेस का भी कार्ड है। तो यहाँ पे आप कुछ चीज़ों के लिए शायद आंसर अगर ढूंढ रहे हो ना, तो ये आंसर आपके अंदर ही है। कुछ मन में आपके चल रहा है, प्रॉब्लम चल रही है, परेशानी चल रही है, कोई क्वेश्चंस उठ रहे हैं मन में, जो भी ढूंढ रहे हो ना वो कहीं ना कहीं आपके अंदर है। सच और सोल्यूशन आप ये दोनों ही आपके अंदर होता है। सच जो आप बाहर ढूंढ रहे होते हो और सोल्यूशन जो आप बाहर ढूंढ रहे होते हो, कहीं ना कहीं आपको पता होता है। पर आपको एक, एक इंसान ऐसा बोल देना हाँ हाँ जी तुम कह रहे हो ना वो सही है, तो वेल तो आपको लगता है ना हाँ ठीक है अब मैं सही हूँ, ठीक है। कोई बस बाहर वाला एक बार आपको कह दे कि जो कर रहे हो सही कर रहे हो, तो आपको ऐसा लगता है नहीं अब मैं सही कर रहा हूँ। क्योंकि कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस की कमी होती है, पता नहीं मैं जो कर रहा हूँ या मैं सोच रहा हूँ क्या वो सही है, वो सच है। पर एक दो लोग कह देना कि हाँ ठीक है, तो आपको ऐसा लगता है हाँ हाँ ठीक है। तो कहीं ना कहीं जो चीज़ आप सोच रहे हो ना, मतलब जो ढूंढने की कोशिश कर रहे हो बाहर, वो आपके अंदर है, ठीक है, चाहे वो प्यार हो चाहे वो कुछ भी कह लो, ठीक है, जो कोई प्रश्न का उत्तर हो वो आपके अंदर ही है। तो बाहर कोई चीज़ ऐसी है जो देखना की ज़रूरत नहीं है, अंदर झांकने की ज़रूरत है खुद के अंदर। आइए देखते हैं क्या है और क्या मैसेज है आपके लिए। रीबर्थ, बहुत बड़ा चेंज। पता नहीं क्यों इनसाइट का कार्ड देख के मुझे ऐसा लग रहा है कि देखो जब तक खुद से कोई चीज़ पूछोगे नहीं ना, देखो आपके अंदर मैंने बोला ना कुछ ना कुछ ऐसा है, सब कुछ आपके ही अंदर है, लव हो, सोल्यूशन हो या कुछ भी कह लो, पर आपको खुद से क्वेश्चंस करने पड़ेंगे। और ये पत्थर जो वो डाल रहा है ना अंदर, वो क्वेश्चंस है जो आप खुद से करते हो चीज़ों को लेकर, बाहर जो ढूंढते हो जिसके आंसर, वो क्वेश्चन के पत्थर आप, आप अपने अंदर फेंको बाहर की जगह, तो वो जो आंसर है ना वो आपको मिलेगा, ठीक है। वो बस मेरी नज़र इस पर अटक गई थी। रीबर्थ कहीं ना कहीं बद-, बहुत बड़ा बदलाव आपके अंदर हो रहा है, ठीक है। फिर से कोई न्यू स्टार्टिंग हो रही है, जैसे मैंने बोला कि कोई न्यू, अ, कोई ओल्ड साइकिल है कंप्लीट हो चुकी है यहाँ पे, एंड, अ, अब आपका नया जन्म हो रहा है, ठीक है। नई चीज़ें अब आपकी ज़िंदगी में आएंगी, ठीक है। रेजिलेंस, मुझे दिख रहा है कि आप बहुत ही होशियारी से जो आप कर सकते हो, जितना आप कर सकते हो। देखो प्रॉब्लम तो सबकी ज़िंदगी में आती है, पर हमारे हाथ में जितना होता है, जितना कर सकते हैं आप उसी से, जितनी पावर आपके हाथ में उस प्रॉब्लम से टैकल करने के, वो आप बहुत होशियारी से और बहुत अच्छी तरीके से कर रहे हो उसको, ठीक है। तो मैं देख पा रही हूँ कि जो भी जितना आपसे हो सकता है आप कर सकते हो, वो अपना आप अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हो चीज़ों में, ठीक है। आइए देखते हैं। पैशन, आपका पैशन बढ़ सकता है लव में, करियर में, ठीक है। आप काफ़ी पैशनेट हो सकते हो आने वाले समय में, काफ़ी फायरी हो सकते हो। एंड करेज, अगेन करेज। अब ये जो बार बार करेज का कार्ड आपके लिए आ रहा है ना, ये कोई कोइंसिडेंस नहीं है, ये आपके लिए कंफर्मेशन है कि यस इस समय पे आपको शायद करेज की ज़रूरत है, ठीक है। शायद अपने सच को रखने के लिए, जो आपका सच है उसको रखने या बोलने के लिए आपको करेज चाहिए, किसी को नो कहने के लिए आपको करेज चाहिए। आप नहीं सह रहे थे, सह रहे थे कोई चीज़, बट अब आपको नहीं कहना है, ठीक है। तो यस मे बी आपको करेज चाहिए किसी तरह का। तो ये थी आपकी रीडिंग वर्गो। अगर आपको अच्छी लगी हो या रेजोनेट हुई हो तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe my channel. Thank you for watching.